फ्रेंड सुशांत सिंह राजपूत केस में आप लोग देखिए कि किस तरह से एक के बाद एक अपडेट्स सोशल मीडिया पर दिख रहे हैं। कई लोग ऑडियो के ज़रिए बताने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या हुआ था तेरह जून को। कई लोगों ने अपने अपने तर्क रखे, अपने अपने बात रखे। लेट्स टेक इट पॉजिटिवली कि ये सब सुशांत सिंह राजपूत को जस्टिस दिलाने के लिए कर रहे हैं, लेकिन कहीं हम लोगों से कोई चूक तो नहीं हो गई और उसी के चलते एक ऐसी खबर लेकर आया हूँ जिसको सुनकर और देखकर आप लोग हैरान हो जाएँगे। मैं उसके फ़ोटोज़ भी साथ में लगा रहा हूँ ताकि आप लोग देखिएगा और फिर इस पर गौर फरमाइएगा। हो सकता है कि सब कुछ इसी से क्लैरिटी निकल कर आ जाए और इसी पर अगर इन्वेस्टिगेशन को आगे मूव किया जाए तो इस केस में जल्दी जस्टिस मिल सकती है। वजह है पोस्टमार्टम रिपोर्ट। सुशांत सिंह राजपूत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट को अगर आप ध्यान से देखें तो उसमें दो चीज़ हैं जो कि एक सवालिया निशान खड़ा करते हैं और उसी के चलते ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। ये वीडियो सुशांत सिंह राजपूत के लिए जो भी जस्टिस मांग रहे हैं उनके लिए है और सीबीआई अगर चाहे तो इस पर गौर फरमा सकती है। मामला है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दो ऐसी चीज़ें हैं जिस पर मैंने गौर किया और मुझे लगा कि मैं इसे आप लोगों तक पहुंचाऊं, आप लोगों तक शेयर करूं। आप देखिए सुशांत सिंह राजपूत केस में पोस्टमार्टम में जो एड्रेस लिखा है, एड्रेस भी एक सवालिया निशान खड़ा करता है। In front of Mount Blanc Joggers Park. Sushant Singh Rajput रहते थे माउंट ब्लैंक में, जो कि जॉगर्स पार्क के ऑपोजिट है, लेकिन एड्रेस में कुछ ना कुछ ज़रूर आता होगा नंबर्स जैसे 33 ऑब्लिक समथिंग, लेकिन यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं है। एड्रेस में लिखा गया in front of Mount Blanc Joggers Park, Carter Road, Bandra, Mumbai. ये एक सवाल और उसी के चलते इस वीडियो को आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूं। लेकिन जो सबसे खास बात जो कि मैंने अभी रिसेंटली इस पर गौर फरमाया वो है सुशांत सिंह राजपूत केस में asphyxia due to hanging unnatural, however viscera preserve for chemical analysis. उसके बाद लिखा है viscera oblique samples preserved. One number पर Roman number one cello tape from ligature mark site, ये एक मिसिंग है जो कि आज तक किसी ने इस पर बात नहीं की है। यहाँ पर स्पेसिफिकली लिखा हुआ है cello tape from ligature mark site, that means जहाँ पर लिगेचर मार्क था वहाँ पर सेलो टेप मिला है। तो सेलो टेप किसने लगाया, कैसे लगा, और आप लोगों को अगर ध्यान हो न्यूज़ नेशन पर एक खबर चलाई गई थी जहां पर एक व्यक्ति कह रहा था कि मैं हॉस्पिटल का एक बॉय हूं और मैंने देखा था कि जहां पर गले पर निशान था वहां पर टेप लगे हुए थे। तो ये मामला अगर गौर से देखा जाए तो बहुत कुछ बता सकता है। इन्वेस्टिगेशन अगर इस मामले में की जाए तो आई गेस जस्टिस जल्दी मिल सकती है। सुशांत सिंह राजपूत केस में ये एक बड़ी बात निकल कर आई मेरे सामने, जिसको मैंने पोस्टमार्टम के ज़रिए गौर फरमाते हुए देखा, गौर फरमाया और देखा और आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो फ़िलहाल सुशांत सिंह राजपूत केस में एक बड़ी खबर, कुछ और खबरों के साथ फिर थोड़ी देर में फिर जुड़ूँगा। धन्यवाद।